अमैजिंग पैक्ट से जीड़ी वीडियो निखने के लिए आप मेरे चैनल लोग सबस्प्प्राइब करें अगर आप कोई फ़ीधी पसंद आये ते वीडियो को लाइख करें अगर आप कोई फ़ीधी पसंद आये ते वीदि's लाइख करें Let's start this video lazy fact number first पिला रंग इसलिए होता है क्योंकि पिला रंग सबसे पहले ध्यान आकर्षित करता है साइंटिश्टों के हिर्साब से पिले रंग का लेटिरल पेरिफेरल विजन अधर कलर के कंपेरेजन में 1.24 ताइम्स अधिक होता है तदा अगर कही पर एक्सिडेंट हो जाए तो यलो कलर को आसानी से पैचाना जा सकता है तदा बच्चों की सुरक्षा की जा सकती है अमेजिंग फ्रैक्ट नमबर सेकेंड बारिष के बाद विप्टी से सुधन क्या आती है तो इसके पीचे साइंटिफिक विजन है जो पीड़ बहुत है वो हमेशा तेल स्क्रावित करते हैं जब बारिष आती है तो बारिष की बूर्डों के साथ यह तेल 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 इसे पू निगल लेने पर गले में गोठन ना हो इसके लिए बालपेंट चैप में छेथ किया जाता है अमेजिंग प्रेट रैक के बीच पत्तर क्यों बीचा जाते है तरसल जब ट्रेंच चलती है तो इससे जमीन और पठ्रियों में कमपन पैदा होता है इसके आलावा देल रूप स पट्रिया फैलती है और सर्दियों में शिकूर जाती है इससे ट्रेन का पूरा बार लखडिया सिमेंट की सिल्यों पर आ जाता है लेकिन पट्रियों की बीच पत्तर बीचे होने के कारण से यह सारा बार इन पत्तरों पर चला जाता है जिसके कारण कमपन पट्रियों का सिकू को आसानी से मूँव करने देते परन्तु जो फ्राफ कंडेक्टर होते हैं अपने अधर से आसानी से एक जगा पर प्रयास करते हैं तो हमें इन इलोक्रोन की त्वरिद गति के बारण अलका सा करण्ट लगता है अमेजिंग फैक्ट नंबर से एर कंडिशनर से पानी बाहर का निकलता है तो इसके पीछे साइंटीपी घ्रीजदा ने जब देशी चलता है तो उसमें उपन गयास इसमें लगे पाइपों से गुजगती है और इन पाइपों के ऊपर पानी की बुंदे जमा हो जाती है जब कि यह बुंदे बाहर के गरम बातामन के संपर्क में आती है तो यह बुंदे पानी में बदर जाती है और यहीं पानी एशी से बाहर निकलता है Amazing Fact No.7 Dry Eyes किसे कहते हैं और क्यों कहते हैं तो मैं आपको बदाना चाहूगा कि फोस कर्मन डायोकसाइड को ही Dry Eyes कहते हैं क्योंकि यह बरफ की तरह दिखाई देती है तदा यह एक कूलिंग एजेंट के रुप में काम में ली जाती है Amazing Fact No.8 अक्सर हम देखते हैं कि विबिन प्रकार की पटा के फटने के बाद रंग बिरंग की रौसनिया प्रदान करते हैं इन पठाकों में रौसनिया प्राप्त करने के लिए खास तरह के रसाइनों का प्रयोग किया जाता है अलग-अलग रसाइनों के हिसाब से अलग-अलग रंग की रौसनिया पिखरती है जैसे अरे रंग के लिए बैदियम नाइट्रेट लाल रंग के लिए सीजियम नाइट्रेट और पीले रंग के लिए सोडियम नाइट्रेट का इस्तमाल किया जाता है अमेजिंग फैक नमबर 9 सोने पर जंग क्यों नहीं लगता क्योंकि सोना एक नॉबल मेटल है और ये रासाइनी गूप से निस्क्रिया है आपने प्लास्टिक की बातलों पर इक विस्स ट्रगार के पोड देख्यों कि क्या आप इन फोर के बारे में जानते हैम। अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बताना चाहाँगा कि यह कोड प्लाश्टिक की क्वालिटी और उसके यूज के बारहे में हमें जानकारी प्रदान करते है अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और क